नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rana Pratap Roy, आपका दोस्त। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है health and beauty tips by Rana Pratap Roy, यानी कि मैं। दोस्तों आज के वीडियो का टॉपिक है SilenceSyrup. SilenceSyrup कितनी देर तक आपके बच्चे को साइलेंस रख सकता है, आज मैं इसी के बारे में डिस्कस करूंगा। तो वीडियो बहुत ज़्यादा खास है, इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहिए। और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। SilenceSyrup जो कि Sky Max life science private limited का एक प्रोडक्ट है और ये एक प्रिस्क्रिप्शन ड्रग होने की वजह से हर मेडिकल स्टोर से आप इसको नहीं परचेज कर सकते हो। जहाँ भी आपको मिलता है ये सिरप, वहाँ से आप इसको डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन से ही खरीद सकते हो। और अगर बिना किसी डॉक्टर के परचेज से भी आपने परचेज कर लिया है तो आप बिना डॉक्टर की सलाह के इसको कभी अपने बच्चे को ना दें। ये जो सिरप है ये बच्चों के लिए बनाया गया है और बच्चों का एक ख़ास प्रॉब्लम जिसको कि insomnia या अनिद्रा की समस्या बोलते हैं, उसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये जो SilenceSyrup है इसके अंदर पाया जाता है Triclofos 500 mg प्रति 5 ml, यानी कि इसके प्रति 5 ml में Triclofos का 500 mg पाया जाता है और इसको देने से बच्चे को नींद आती है। अगर आपका बच्चा नहीं सो रहा है ठीक से, किसी भी कारण से उसको नींद नहीं आती है, नींद ना आने की वजह से बार-बार उठ जाता है और प्रॉपर ना सोने की वजह से उसका जो दिमाग है वो ठीक प्रकार से काम नहीं करता है या फिर वो एक्टिविटी जो है उसकी वो ठीक नहीं है, तो उस समय इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। अब बात करते हैं दोस्तों कि जो ये insomnia या अनिद्रा की समस्या है ये क्यों उत्पन्न होती है। नींद ना आने की वजह में सबसे बड़ा वजह होता है किसी प्रकार के साइकियाट्रिक कंडीशन का होना, साथ-साथ प्रॉपर नींद ना लेना, किसी प्रकार का बायोलॉजिकल फैक्टर का होना, कुछ प्रकार की मेडिसिन की ओवरडोज या साइड इफेक्ट की वजह से भी ये अनिद्रा की समस्या हो सकती है। साथ-साथ किसी तरीके का तनाव होना, दिन में सोना, मोबाइल टीवी आदि का इस्तेमाल ज़्यादा करना, सोने से पहले मोबाइल या टीवी का ज़्यादा देखना, ज़्यादा देर तक टीवी देखने से या मोबाइल देखने से हमारे माइंड की जो एक्टिविटी है वो बढ़ जाती है। ज़्यादा एक्टिव होने की वजह से नींद प्रॉपर ढंग से नहीं आ पाता है या फिर दिमाग शांत ना होने की वजह से नींद नहीं आती है। आमतौर पर ये हर बच्चे के साथ में हो सकता है कि उसको नींद ठीक प्रकार से नहीं आ रही है रात में, आ, किसी भी कारण से उसको नींद नहीं आ रही है, लेकिन अगर ऐसा रोज़ाना होता है तो उस समय आ, इस मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए। रोज़ाना अगर इस प्रकार की समस्या रहेगी नींद ना आने की वजह से, तो उसका दैनिक जो जीवन शैली है उस पर भी बहुत आ, बुरा प्रभाव पड़ेगा। आमतौर पर इसका यूज नींद की समस्या के अलावा और भी कई प्रकार की समस्याओं में करते हैं। आ, किसी प्रकार की जांच करते समय, जैसे कि अल्ट्रासाउंड हो, किसी प्रकार का स्कैन करना हो, तो उस समय आ, बच्चा ताकि ना हिले तो उस समय भी इस मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं। किसी प्रकार की सर्जरी करते समय ताकि बच्चा ना हिले, इस मेडिसिन को देने से वो आराम से सोता रहता है। कई बार लोकल एनेस्थेटिक देने के बाद बच्चे को दर्द तो नहीं होता है सर्जरी करते समय, लेकिन आ, बच्चा फिर भी अगर होश में रहता है तो उस समय आ, वो डरता है और डर की वजह से वो आ, हिला देता है और जिसकी वजह से काम को डॉक्टर ठीक से अंजाम नहीं दे पाते हैं। तो उस समय इस मेडिसिन का इस्तेमाल करने से आसानी से डॉक्टर उस काम को अंजाम दे सकते हैं। साथ साथ किसी भी प्रकार के इंजरी होने की वजह से, चोट लगने से उसमें अगर दर्द होता है तो दर्द की वजह से बच्चे को नींद नहीं आती है, या फिर किसी प्रकार का पेट दर्द आदि की वजह से भी जब बच्चे को नींद नहीं आ पाती है, बच्चा सो नहीं पा रहा है, तो उस समय पेन किलर देने से भी जब नींद नहीं आ पा रही है, बच्चा सो नहीं पा रहा है, तो उस समय बच्चे को Silence Syrup का इस्तेमाल कराया जाता है। Silence Syrup का इस्तेमाल करने से बच्चा कुछ समय के लिए साइलेंट हो जाता है और उसका दिमाग भी शांत हो जाता है और जिसकी वजह से आ, उसका जो स्वास्थ्य है वो बहुत जल्दी सही हो जाता है। अगर इसकी डोज की बात करें तो इसका 30 से 50 एम जी प्रति के जी बॉडी वेट के हिसाब से दिया जाता है। आ, इसको रात में एक बार भोजन के बाद या सोने से पहले इसको दिया जाता है। पानी से ही देना चाहिए और एक बार ही देना चाहिए। अगर इस मेडिसिन के बिना ही बच्चे को नींद आ रही है तो इसको देने की ज़रूरत नहीं है। ये एक ऐसा मेडिसिन है जिसका इस्तेमाल सिर्फ नींद ना आने पर ही दिया जाता है। आ, बिना ज़रूरत के इस मेडिसिन को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। बीमारी की तीव्रता के हिसाब से इसका डोज डॉक्टर घटा या बढ़ा सकते हैं। इसको ज़रूरत पड़ने पर तीस एम जी से लेके पचास या सौ एम जी तक प्रति के जी बॉडी वेट के हिसाब से दिया जाता है, लेकिन आमतौर पर इसका तीस एम जी प्रति के जी बॉडी वेट के हिसाब से ही दिया जाता है और उससे बच्चे को काम होता है। कई बार बच्चे को दिक्कत ज़्यादा होने पर आ, या कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि आ, इतनी मेडिसिन लेने के बाद भी उसको आराम नहीं मिलता है, तो उसी समय उसको पचास से लेके सौ एम जी प्रति के जी बॉडी वेट के हिसाब से दिया जाता है। आमतौर पर जो 15 से 20 किलो तक का जो बच्चा होता है उसको 5 एम एल दवाई ही पर्याप्त होता है उसके लिए, यानी 5 एम एल SilenceSyrup को रात में एक बार भोजन के बाद पानी से देते हैं और ज़रूरत होने पर ही देते हैं। अब प्रश्न इस बात का है कि ये मेडिसिन कितनी देर में फ़ायदा करता है। देखिए, इस मेडिसिन को ओरल ही लिया जाता है, यानी मुंह के द्वारा लिया जाता है और इसका इस्तेमाल करने के 25 से 30 मिनट के बाद में ये अपना असर शुरू कर देता है, यानी कि आधे घंटे के अंदर बच्चे को नींद आ जाती है और ये नींद नब्बे मिनट तक लगभग रहता है, यानी कि बच्चा डेढ़ घंटे तक आराम से सोता है। ये ड्यूरेशन थोड़ा बढ़ भी सकता है, दो घंटे तक भी हो सकता है। जिन बच्चों का नर्वस सिस्टम कमज़ोर है तो वो ज़्यादा देर तक भी सोता रहता है। अगर इसकी साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इससे नींद सुस्ती बनी रहती है, मुंह सूखता है, साथ साथ उल्टी उबकाई आ सकती है ज़्यादा सोने की वजह से कई बार, और कई प्रकार की दस्त, डिहाइड्रेशन आदि की समस्या भी हो सकती है। तो दोस्तों, SilenceSyrup जिसमें Triclofos 500 mg प्रति 5 ml पाया जाता है और ये एक प्रकार का सेडेटिव मेडिसिन होता है और इसका इस्तेमाल नींद ना आने पर बच्चे को दिया जाता है या फिर बच्चे के लिए करते हैं। इसके बारे में संक्षेप में जो भी मैंने जानकारी दी है आपको अच्छी लगी होगी और ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा है हमारा वीडियो, हमारी जानकारी, तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना दोस्तों में, और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों इसी कामना के साथ कि आप सभी स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।